वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पीसीडी इलाहाबाद की तरफ से ओआरओपी पर एक बहुत बड़ी लेटेस्ट अपडेट आई है। ओआरओपी रीजन पर आप देख सकते हैं इम्प्लीमेंटेशन के रिगार्डिंग जो नए एरियर्स प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि एक जुलाई 2019 से, उसके रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट मैं खबर देने वाला हूँ। आपको पूरी चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ इसका जो ऑफिशियल सर्कुलर जो जारी किया गया है वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। और इसके अलावा और भी कई सारे अपडेट्स होंगे जिसमें आपकी सैलरी, आपकी पेंशन, आपकी फैमिली पेंशन पर जो जनवरी मंथ और फरवरी मंथ पर अपडेट पड़ने वाला है, इफेक्ट पड़ने वाला है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए आप हमारे इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को भी प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और हमारे वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। आप देख सकते हैं 20 जनवरी 2023 का ये नोटिफिकेशन है। आप बहुत ही इंपॉर्टेंट ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आप देख सकते हैं पीसीडी इलाहाबाद की तरफ से, यानी office of the principal controller of defence accounts pension Allahabad की तरफ से जारी किया गया है। और इसमें आप इसका सब्जेक्ट भी बहुत क्लियरली देख सकते हैं। सब्जेक्ट में यहाँ पर लिखा गया है implementation of one rank one pension OROP revision to the defence pensioners with effect from one seven twenty twenty nine, यानी कि 1 जुलाई 2019 से जो O R O P pension revision हुआ था उसको इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा। साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें इसमें कौन-कौन एप्लीकेबल होगा, कौन-कौन नॉन एप्लीकेबल होगा, इसमें डिफेंस पेंशनर्स कैसे होंगे, फैमिली पेंशनर्स को क्या मिलेगा, सारी चीज़ें इसमें डिटेल में दी गई हैं। आप हम इसमें बताएंगे। आप देख सकते हैं इसमें पैरा नंबर 2 यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें क्लियरली मेंशन किया गया है कि the above government letters have been issued to implement one rank one pension OROP revision for defence pensioners, family pensioners in continuance to earlier government order on the subject dated 3/2/2016, circulated vide this, vide this office circular number 555 dated 4/2/2016. All the implementing instru- instructions mentioned therein shall equally apply on this order until not specifically specified herein. तो इसमें और भी सारी चीज़ें आप देख सकते हैं इसके अलावा। और इसके अलावा इसमें कौन-कौन इफेक्टिव कब से होगा ये पेंशन रिवीजन देख सकते हैं यहाँ पर, जो कि 1 जुलाई 2019 से इसमें पेमेंट ऑफ एरियर्स और जितने भी पेंशन रिवीजन है ओआरओपी के वो चालू वो लागू होने वाले हैं। इसके अलावा इसमें चार अलग-अलग इक्वल हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट्स होंगी। इसके अलावा फैमिली में ऑल द फैमिली मेंबर्स के लिए इंक्लूडिंग जो कि स्पेशल या लिबराइज्ड फैमिली पेंशन के अंदर आते हैं। और इसके अलावा और भी सारी कई सारी चीज़ें उसमें होने वाली हैं। आप देख सकते हैं इसमें नॉन एप्लीकेबिलिटी कौन-कौन एप्लीकेबल नहीं होंगे। हम देख सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेबल भी हैं कि कौन-कौन एप्लीकेबल होंगे। तो इसमें आप थोड़ा सा डिटेल में देख सकते हैं। एप्लीकेबिलिटी में फिफ्थ नंबर पॉइंट पे these orders apply to all pensioners, family pensioners who had retired, discharged, invalidated out from services, died in service और after retirement in the rank of commissioned officers, यानी कि जो सीओ होते हैं, जेसीओ O R S and non combatants enrolled of any of army, navy, air force, defence security corps, territorial army and who are in the receipt of of the any type of pension mentioned in para number 5.5 5.1 of circular number 555 as on 1 7 2019 यानी 2019 से पहले जो भी पेंशन फैमिली पेंशन थे, जो कि सी ओ, जे सी ओ, ओ आर एस और नॉन कॉम्बेटेंट जितने भी हैं वो सभी फोर्सेस के वो सभी इसी के अंदर आने वाले हैं। अब आप देख सकते हैं कि जो पेंशन की डीएससी है, division of pension in DSC, वो किन किन लोगों को मिलेगी, क्या क्या डीएस डीएससी सर्विसेज में किन किन लोगों को आएंगे, जिसमें क्लरिकल ड्यूटीज़ वगैरह भी सारी चीज़ें ली गई हैं। इसके अलावा एक और पॉइंट नंबर सात देख सकते हैं आप, देखो guidelines for revision of various pensions या वेरियस फैमिली पेंशन्स, यानी कि जो पेंशन्स और फैमिली पेंशन्स के रिगार्डिंग जो जो पेंशन रिवीजन के रिगार्डिंग गाइडलाइंस हैं वो भी जारी की गई है, आप देख सकते हैं। The appended tables indicate revise rates of retiring serving special disability, in invalid, liberalise disability, war injury pension including disability, war injury element and ordinary special liberalise family pension of commission, ये सारी चीज़ें होंगी। इसमें जो भी एक जुलाई 2019 से जो भी एग्जिस्टिंग पेंशन होगी वो सभी इसी के अंतर्गत आएंगे और जो कि ओ आर ओ पी का जिनको एरियर्स का फ़ायदा मिलने वाला है। इसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं, आप देख सकते हैं इसमें सारी चीज़ें डिटेल में। और इसके अलावा इसमें disability pension, liberalise disable disability pension भी दी गई है, जिसके अंतर्गत सारी चीज़ें इसमें यहाँ पर आने वाली हैं। तो बहुत सारी चीज़ें इसमें वॉर इंजरी पेंशन भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा फैमिली पेंशन किसके कैसे कैसे इसमें मिलेगी, ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन कैसे मिलेगी, सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में इस नोटिफिकेशन में दी गई है। इसमें फैमिली स्पेशल जो फैमिली पेंशन प्रोवाइड की जाती है वो भी सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड की गई हैं। लिबरलाइज्ड फैमिली पेंशन है, इसके अलावा नोडल ऑफिसर्स कौन कौन से हैं, इसमें सारी चीज़ें डिटेल में दी गई हैं। आप अगर चाहते हैं कि आपको ये नोटिफिकेशन बहुत ही डिटेल में पढ़ना है तो मैं आपको कम आपको नीचे जो है आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, जहां पर आप इसको देखेंगे और आप कमेंट में यस लिखेंगे तो आपको ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि अभी लेटेस्ट जारी किया गया है ओ आर ओ पी से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें आपको वहाँ पर ओ आर ओ पी की इम्प्लीमेंटेशन जो भी एरियर्स होगा उसके इम्प्लीमेंटेशन से रिलेटेड वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, जो कि आपको एक जुलाई दो हज़ार उन्नीस से लागू होने वाली थी। तो आपके सारे जो भी आपके डाउट्स होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। अब आपको लेके चलते हैं एक बड़ी अपडेट पर, दूसरी बड़ी अपडेट पर। जी हाँ दोस्तों, दूसरी बड़ी अपडेट आ रही है आपके फिटमेंट फैक्टर को लेकर के। साथ ही साथ अभी मीडिया में एक बड़ी खबर आ रही थी। यहाँ दोस्तों मीडिया में अभी खबर आ रही है कि आपके जो भी इशूज़ हैं, चाहे आपके 18 मंथ्स का डी ए डी आर या एरियर्स हो, साथ ही साथ आपका जो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस हो, और इसके अलावा कई सारे और भी जो एनोमलीज़ हैं उन सबसे रिलेटेड एक जो है मार्च मंथ में एक बड़ी जो है कैबिनेट बैठक होने जा रही है। यहाँ दोस्तों, जिसमें कर्मचारियों और पेंशनर्स के हितों के लिए, वेलफेयर के लिए काफ़ी सारी चीज़ें आउट हो सकती हैं, काफ़ी सारी चीज़ें का आउटपुट निकल कर आ सकता है। जैसे कि आप सभी को पता है कि आपको अब जो है जनवरी मंथ से यानी जनवरी 2023 से आपको जो है महँगाई भत्ता और महँगाई राहत में यूजुअली जो बढ़ोतरी होती है वो बढ़ोतरी फिर से होने जा रही है। चार से पाँच परसेंट तक बढ़ोतरी होने जाने वाली होने वाली है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट इसकी जो है मार्च मंथ में कभी भी होगी। मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं जो जो कैबिनेट मीटिंग में आपको बता रहा हूँ वो होगी, उसमें जो है चार परसेंट महँगाई भत्ता और महँगाई राहत की घोषणा तो होनी ही है। इसके अलावा जो है अन्य जो घोषणाएँ हैं वो भी हो सकती हैं। अगर मीडिया में जो खबरें आ रही हैं अगर उनकी मानो तो, तो जल्द से जल्द फिटमेंट फैक्टर में भी आपको बहुत जल्द बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, फिटमेंट फैक्टर में अगर बढ़ोतरी वाकई में होती है तो ऐसे में पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को बहुत ज़्यादा राहत देखने को मिल सकेगी। आपको जानकारी के लिए बता दें कि आपको सातवें वेतन आयोग के रिकमेंडेशंस के हिसाब से आपको 2.57 गुना के बेसिस पर आपको जो है 9000 बेसिक पेंशन, साथ ही साथ अठारह हज़ार रुपये कर्मचारियों को सैलरी प्रोवाइड कराई जाती है, जो कि 2.57 गुना होती है। लेकिन अगर इसमें जो कर्मचारियों और पेंशनर्स की सरकार से रिक्वेस्ट है कि फिटमेंट फैक्टर को 3.68 गुना तक बढ़ाया जाए, और अगर वाकई में ऐसा जो मीडिया में खबरें आ रही हैं अगर वो होता है तो वाकई में पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए बहुत ज़्यादा बड़ी खबर होगी, क्योंकि चार परसेंट डी ए और डी आर में बढ़ोतरी के साथ साथ अगर फिटमेंट फैक्टर का तोहफा भी मिल जाता है तो ऐसे में पेंशनर्स की बेसिक पेंशन जो है नौ हज़ार रुपये से बढ़ करके चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये हो जाएगी, क्योंकि पेंशनर्स की बेसिक पेंशन ही उनकी एक बढ़ोतरी का सहारा होता है और उसमें सिर्फ डीआर ही बढ़ोतरी होती है, बाकी किसी भी टाइप की कोई भी बढ़ोतरी नहीं होती है। तो ऐसे में अगर पेंशनर्स की बेसिक पेंशन में बढ़ोतरी हो जाएगी तो उनके लिए बहुत ज़्यादा राहत की खबर हो सकती है। इसके अलावा जो है आपको जनवरी 2023 से चार परसेंट महँगाई भत्ते के साथ में आपको जनवरी, फरवरी और मार्च तीन मंथ का, का जो डियरनेस लीव का एरियर्स भी आपको मिलेगा, जिससे पेंशनर्स को थोड़ी सी राहत देखने को उम्मीद जताई जा रही है। साथ ही साथ अगर हम बात करें कर्मचारियों की, तो कर्मचारियों की भी सैलरी में अगर फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी होती है तो अठारह हज़ार रुपये से बढ़ करके चौबीस हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये तक उनकी सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है, जिससे पेंशन, जिससे कर्मचारियों को यानी जो सर्विंग या एग्जिस्टिंग कर्मचारी है उनको भी काफ़ी राहत मिलने की पूरी पूरी उम्मीद जताई जा रही है। आप अगर इस वीडियो को चाहते हैं तो आप कमेंट में <clears throat> वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, जिससे वो भी इस वीडियो को देख सकें और O R O P A two के रिवीजन और ओ
अपडेट लेकर आया हूँ मैं। 18 मंथ के डीए और डीआर में आपको कितना एरियर मिलने वाला है, आपको पूरी टेबल में बताया जाएगा, आपको कितना डिफरेंस मिलेगा, आपकी पेंशन आपकी सारी बताई जाएगी, आपकी बेसिक पेंशन जितनी भी हो पूरी एक बहुत अच्छे से टेबल प्रिपेयर की गई है। उस टेबल के थ्रू आपको सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में बताई जाएँगी। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लॉन्ग हो सकता है, लेकिन आपके जितने भी डाउट्स हैं आपके 18 मंथ डीए और डीआर को रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँगे। साथ ही साथ टेबल में आप ये भी देख पाएंगे कि आपको कितना डीए और डीआर एरियर्स सहित मिलेगा, टोटल एरियर्स कितना मिलेगा, चाहे वो जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में हो, चाहे जुलाई 2020 से जनवरी 2021 के बीच में हो। साथ ही साथ जो जनवरी 2021 से जुलाई 2021 के बीच का जो 18 मंथ का डीए और डीआर है, टोटल आपको टेबल में दिखाया जाएगा। आपकी बेसिक के साथ में आपका डिफरेंस करके सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में दिखाई जाएंगी। थोड़ा वीडियो लॉन्ग हो सकता है, मैंने पहले भी बोला है, बट सारे चीज़ें इसमें कंप्लीट बहुत अच्छे से की गई हैं। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक, और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को भी प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। आपकी स्क्रीन पर ये टेबल दिखाई दे रही है, जिसमें आप सबसे पहले कॉलम में आप देख सकते हैं कि आपकी बेसिक पेंशन, आपकी बेसिक फैमिली पेंशन कितनी है। दूसरे कॉलम में आप देख सकते हैं कि आपको उस टाइम पे 17 परसेंट डी आर के साथ में कितना परसेंट डी, कितना आपको डी आर मिलता। इसके बाद में आपको पता है कि जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में 4 परसेंट की डी आर में बढ़ोतरी हुई थी। इसके बाद में इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है। इसके बाद में टोटल छः मंथ यानी जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में जो छः मंथ का टोटल कितना आपको रुपए मिलते हैं वो भी आपको दिखाए गए हैं। आगे हम बात करते हैं जैसे जैसे डीए बढ़ता गया यानी जुलाई 2020 से जनवरी 2021 के बीच में आपको पता है कि ये टोटल 24 परसेंट डी आर हो गया, तो 24 परसेंट कितना मिलता आपको, इसके बाद में आपको डिफरेंस कितना हुआ टोटल, और टोटल सिक्स मंथ में आपको कितना प्रोवाइड कराया गया, ये भी इसमें आप तो आपको हम टेबल में बताने वाले हैं। और एट द लास्ट जनवरी 2021 से जुलाई 2021 में कितना अब फिर से जो जो डीआर बढ़ा वो 28 परसेंट हो गया, और जुलाई 2021 के बाद से आपको 28 परसेंट से बढ़ोतरी करके महंगाई भत्ता और महंगाई राहत आपको दिया जा रहा था। तो हम इस टेबल में ये भी बताएंगे कि आपको 28 परसेंट के रेट से डीआर कितना मिला था, कितना डिफरेंस था, और साथ ही साथ टोटल सिक्स मंथ को करने के बाद में आपको टोटल अगर 18 मंथ का डीए और डीआर प्रोवाइड कराया जाएगा तो टोटल कितना एरियर्स बनने वाला है। क्योंकि अभी जो है कुछ पिछले कुछ दिनों ही जो है यूनियंस और गवर्नमेंट यूनियंस जो है कंटिन्यू सरकार से इसके रिगार्डिंग बातचीत भी कर रही है। बहुत जल्दी कोई ना कोई इसका सॉल्यूशन निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए हम फिलहाल टेबल पर लेके चलते हैं। तो पहले कॉलम में आप देख लीजिए, पहले कॉलम में जो जो पेंशन और फैमिली पेंशन है वो नौ हज़ार रुपये अगर किसी पेंशनर्स की पेंशन या फैमिली पेंशन है तो सत्रह परसेंट डी आर से उसको पंद्रह सौ तीस रुपये प्रोवाइड कराए जाएंगे। वहीं अगर वो इक्कीस परसेंट डी आर मिलता है यानी चार परसेंट बढ़ोतरी के बाद में, तो उसको जो है अठारह सौ नब्बे रुपये उसको मिलेंगे, मिलते थे उस टाइम पे। और डिफरेंस जो टोटल जो हुआ था इसमें ये सत्रह से इक्कीस परसेंट का वो जो है तीन सौ साठ रुपये होता। और टोटल सिक्स मंथ की अगर हम बात करें सिक्स मंथ के बाद में तो ये इक्कीस सौ साठ रुपये टोटल आपका जो है जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में छः मंथ का एरियर बनता। अब बात करते हैं आगे, जैसे जैसे महँगाई भत्ता बढ़ता गया तो 24 परसेंट डी आर से जो इक्कीस सौ साठ रुपये इसमें आपको नौ हज़ार बेसिक पे के हिसाब से इक्कीस सौ साठ रुपये मिलते। डिफरेंस की बात करें, यानी फिर से जब सत्रह से वापस से चौबीस परसेंट डी आर हुआ तो उसमें डिफरेंस जो क्रिएट हुआ वो छः सौ तीस रुपये हुआ। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल सिक्स मंथ यानी नेक्स्ट सिक्स मंथ में, यानी जुलाई 2020 से जनवरी 2021 से नेक्स्ट सिक्स मंथ में ये सैंतीस सौ अस्सी रुपये का डिफरेंस बड़ा क्रिएट हुआ। अगला जो है इसमें 28 परसेंट जब डीए और डीआर हुआ तो 9000 बेसिक पेंशन या फैमिली पेंशन के एम्प्लॉयज़ या पेंशनर्स को जो है 28 परसेंट डी आर से पच्चीस सौ बीस रुपये हुए। वहीं अगर हम जनवरी 2021 से जुलाई 2021 के बीच में जो डिफरेंस क्रिएट हुआ वो तीन सौ साठ रुपये था। और टोटल सिक्स मंथ का अगर हम बात करें, टोटल सिक्स मंथ का आपको फिर से जो डी आर हुआ वो इक्कीस सौ साठ रुपये हुआ। यानी कि तीन जो अलग अलग इंस्टॉलमेंट्स थी उनमें टोटल आपको नौ हज़ार बेसिक पेंशन है तो आपको इक्यासी सौ रुपये टोटल एरियर्स के रूप में मिलने वाले हैं। अगला हम बात करें ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जिनकी बेसिक पे नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये है, उनको सत्रह परसेंट डी आर से पंद्रह सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे मिलेंगे, इक्कीस परसेंट डी आर से उन्नीस सौ बयालीस दशमलव पाँच रुपये मिलेंगे। और इनका हम डिफरेंस करते हैं तो तीन सौ सत्तर रुपये इनको मिलने वाले हैं। अगर हम सिक्स मंथ टोटल बात करते हैं तो बाईस सौ बीस रुपये मिलेंगे। और अगर फिर से महंगाई भत्ता बढ़ता बढ़ा है जिस प्रकार से तो चौबीस परसेंट डी आर से इनको बाईस सौ बीस रुपये मिलेंगे। डिफरेंस की बात करें तो छः सौ सैंतालीस दशमलव पाँच रुपये मिलेंगे और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो three thousand eight hundred eighty five rupees मिलेंगे। और टोटल हम अट्ठाईस परसेंट की बात करें, अट्ठाईस परसेंट डी आर जब बढ़ा तो पच्चीस सौ नब्बे रुपये मिलेंगे और डिफरेंस की बात करें तो तीन सौ सत्तर रुपये होता है। और टोटल लास्ट में जो जनवरी दो हज़ार इक्कीस से जुलाई 2021 के बीच में जो डिफरेंस हुआ वो बाईस सौ बीस रुपये था। और टोटल एरियस की बात करें ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर जिनकी बेसिक पे नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये थी, टोटल अगर हम एरियर्स की बात करें अठारह मंथ्स डी ए अठारह मंथ्स डी आर की तो आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये उनको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट की हम बात करें, नेक्स्ट टेबल में आप देख सकते हैं कि नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये है तो सत्रह परसेंट की दर से उनको सोलह सौ तेईस रुपये सोलह सौ तेईस रुपये पचास पैसे उनको मिलेंगे। वहीं अगर इक्कीस परसेंट जब बढ़ाई बढ़ोतरी हुई जनवरी 2020 से जून 2020 के बीच में तो दो हज़ार पाँच रुपये पचास पैसे उनको मिले। और हम डिफरेंस की बात करें तो थ्री एट्टी टू रुपीज़ इसमें डिफरेंस हुआ। टोटल अगर सिक्स मंथ की बात करें डिफरेंस करने के बाद में तो two thousand two hundred ninety two rupees total provide कराए गए कराए जाएंगे। और अगर चौबीस परसेंट डी आर की बात करें तो चौबीस परसेंट डी आर के रूप में भी सेम जो डेटा है यानी two thousand two hundred ninety two rupees मिलेंगे। और अगर डिफरेंस की बात करें तो six hundred sixty eight rupees five fifty पैसे उनको जो है डिफरेंस क्रिएट हुआ। उस डिफरेंस की वजह से टोटल सिक्स मंथ का जो डी आर हुआ वो फोर थाउजेंड इलेवन रुपीज़ हुआ। और अट्ठाईस परसेंट की दर से बात करें तो छब्बीस सौ सत्ताईस रुपये उनको मिलेंगे। और टोटल अगर डिफरेंस की बात करें फिर से तो तीन सौ बयासी रुपये हुए। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो बाईस सौ बानवे रुपये मिलेंगे। लेकिन तीन तीन अलग अलग इंस्टॉलमेंट्स की बात करें यानी अठारह मंथ्स की बात करें तो आठ हज़ार पाँच सौ पंचानवे रुपये उनको टोटल जो है एरियर्स मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो है नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये पेंशन या बेसिक पेंशन है तो सत्रह परसेंट की दर से उनको सोलह सौ चौहत्तर रुपये पचास पैसे मिलेंगे और इक्कीस परसेंट जब बढ़ोतरी हुई तो उसके हिसाब से दो हज़ार अड़सठ रुपये पचास पैसे उनको मिलने वाले हैं। वहीं अगर डिफरेंस की बात करें तो थ्री नाइन्टी फोर रुपीज़ उनका डिफरेंस होने वाला है और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो two thousand three hundred sixty four rupees उनको टोटल मिलने वाले हैं। और अगर चौबीस सौ, चौबीस परसेंट की बात करें तो चौबीस परसेंट जो है तेईस सौ चौंसठ रुपये उनको मिलेंगे। और डिफरेंस की बात करें तो six eighty nine point five rupees मिलेंगे। और टोटल सिक्स मंथ्स की बात करें तो four thousand one hundred thirty seven rupees उनको मिलने वाले हैं। ट्वेंटी एट परसेंट की डी आर से बात करें twenty eight percent D R जब उनको मिला तो two thousand seven hundred fifty eight rupees मिलेंगे। वहीं अगर डिफरेंस की बात करें तो three ninety four rupees difference होता है। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो two thousand three hundred sixty four rupees उनको मिलने वाले हैं। और टोटल एरियाज की बात करें ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जिनका बेसिक जो है नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये रहा, उनको eight thousand eight hundred sixty five rupees उनको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट जो है जैसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जिनकी बेसिक दस हज़ार एक सौ पचास रुपये थी, उनको सत्रह परसेंट की दर से डी आर उस टाइम जो मिल रहा था वो सत्रह सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे था। वहीं अगर इक्कीस परसेंट डी आर में जब बढ़ोतरी हुई चार परसेंट की, जिसमें इक्कीस सौ इकतीस रुपये पचास पैसे उनको मिलने वाले थे। साथ ही डिफरेंस की अगर क्रिएट करें तो डिफरेंस जो है चार सौ छः रुपये मिलने वाला है। और अगर सिक्स मंथ टोटल की बात करें डिफरेंस क्रिएट करने के बाद में तो two thousand four hundred thirty six रुपये उनको मिलेंगे। वहीं अगर चौबीस परसेंट डी आर के बाद में बात करें तो two thousand four hundred thirty six rupees D R होगा ट्वेंटी फोर की परसेंट डी आर से। और साथ ही साथ अगर डिफरेंस की बात करें तो seven hundred ten rupees fifty पैसे उनको डिफरेंस इससे मिलने वाला है। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल सिक्स मंथ जो होने वाला है और four thousand two hundred sixty three rupees होगा। और अट्ठाईस परसेंट डी आर की बात करें तो two hundred two thousand eight hundred forty two rupees मिलने वाले हैं। और अगर डिफरेंस की बात करें तो चार सौ छः रुपये छः रुपये उसमें डिफरेंस होगा। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल जो है चौबीस सौ छत्तीस रुपये उन्हें मिलने वाले हैं। और टोटल एरियाज की बात करें तो नौ हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये का टोटल एरियाज उनको बनने वाला है। नेक्स्ट की बात करें तो दस हज़ार चार सौ पचास रुपये बेसिक पेंशन या फैमिली पेंशन जिनकी है उनको जो है सत्रह परसेंट डी आर से सत्रह हज़ार सत्रह सौ छिहत्तर रुपये पचास पैसे उनको मिलने वाले सत्रह परसेंट से। इक्कीस परसेंट की बात करें तो इक्कीस सौ चौरानवे रुपये पाँच पैसे उनको पचास पैसे उनको मिलने वाले हैं। अगर डिफरेंस की बात करें तो फोर एटीन रुपीज़ उनको टोटल डिफरेंस होगा। साथ ही साथ अगर हम सिक्स मंथ टोटल की बात करें तो two thousand five hundred eight rupees होगा। वहीं अगर फिर से महंगाई भत्ता चौबीस परसेंट हुआ था जिस टाइम पे जुलाई 2020 से जनवरी 2021 में तो पच्चीस सौ आठ रुपये टोटल उनको मिलने वाले हैं। और अगर इसमें डिफरेंस देखें तो सात सौ इकतीस मतलब पचास पैसे डिफरेंस होता है। और अगर टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो four thousand three hundred eighty nine rupees total six month में उनको टोटल एरियर्स मिलेगा। और जब डी ए और डी आर जो है अट्ठाईस परसेंट हुआ इसमें तो two thousand nine hundred twenty six rupees होगा। और डिफरेंस की बात करें तो फोर एटीन इसमें टोटल डिफरेंस होने वाला है। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो two thousand five hundred eighty eight rupees मिलने वाले हैं। और टोटल एरियर्स की बात करें तो एरियर्स के रूप में उनको नौ हज़ार चार सौ पाँच रुपये टोटल मिलने वाले हैं। अब लास्ट की बात करें, इसमें आप देख सकते हैं टेबल में ऐसे पेंशन या फैमिली पेंशन जिनका बेसिक पे दस हज़ार सात सौ पचास रुपये तो सत्रह परसेंट के डी आर की तरफ से eighteen hundred twenty seven rupees five fifty पैसे उनको सत्रह परसेंट की दर से मिलेगा। साथ ही साथ उनको बात करें आप देख सकते हैं इक्कीस परसेंट डी आर से तो बाईस सौ सत्तावन रुपये पचास पैसे मिलेंगे। और इस डिफरेंस की बात करें तो चार सौ तीस रुपये का डिफरेंस बड़ा होने वाला है। सिक्स मंथ टोटल की बात करें तो टोटल पच्चीस सौ अस्सी रुपये मिलेंगे। और चौबीस सौ चौबीस परसेंट डी आर होगा तो टोटल जो है पच्चीस सौ अस्सी रुपये उनको मिलेंगे। और अगर ये डिफरेंस की इसमें बात करें तो सात सौ बावन रुपये पचास पैसे टोटल डिफरेंस होने वाला है। टोटल सिक्स मंथ की बात करें तो टोटल जो है चार हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये टोटल डिफरेंस होगा। और अट्ठाईस परसेंट डी आर की बात करें तो उसमें तीन हज़ार दस रुपये टोटल अट्ठाईस परसेंट डी आर मिलेगा। वहीं अगर डिफरेंस की बात करें तो टोटल चार सौ तीस रुपये का बड़ा डिफरेंस होने वाला है। और टोटल सिक्स मंथ की बात करें जो कि जनवरी 2021 से जुलाई 2021 के बीच में होगा तो टोटल पच्चीस सौ अस्सी रुपये होंगे। और टोटल एरियर्स की बात करें जिसमें बेसिक पे दस हज़ार सात सौ पचास रुपये रहा तो नौ हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये आपका टोटल एरियर्स होने वाला है। तो आपने देखा कि तीन अलग अलग इंस्टॉल्मेंट्स में अठारह मंथ का जो डी ए और डी आर था उसमें हमने आपको पूरा डिटेल में बताया कि ये सारी चीज़ें आपको कितना टोटल एरियर्स मिलेगा। तीन अलग अलग तीन अलग अलग बहुत एक टेबल बनाई जिसमें आप सभी का बेसिक पेंशन और फैमिली पेंशन लिया गया है, जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है इस टाइप के टेबल बनाने में। तो आप जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही साथ आप, आप, आप हमें कमेंट में अपनी बेसिक पे बताइए तो फिर इस।